नमस्कार EMS TV में आपका स्वागत है देश की खबरों के साथ मैं हूँ आखाश कॉंगरिस ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को बजट सत्र से पहले ही आगाह कर दिया है कि ये सत्र भी हंगामे से भरपूर होगा कॉंगरिस का कहना है कि पी-म ये उमीद ना लगाए कि विपक्ष पिछणों के मामले में जुकेगा कॉंगरिस प्रवक्ता मनिश्टिवारी ने सौमवार को संसत सो चार रूप से चलाने में प्रधान मंतरी मोदी को विफल करार दिया साथ ही आरूप लगाया कि सरकार की कोशिश है कि विपक्ष पर संसत ना चल देने का आरूप लगाए उन्होंने का कि संसत चलाना सरकार की जिम्मेदारी है राजिस्थान विधानसबा का बजट सत्र 29 फरवरी से शुरू होगा राजिपाल ने चौदुवी विधानसबा के छटे सत्र को आहुत किया है बजट सत्र शुरू होने के बाद 8 मार्च को राजिका बजट लाए जाने का तैय किया जा रहा है केंद्र के आम बजट और रेल बजट के बाद राजिका बजट आएगा राजपाल के आदेश के अनुसार 29 फरवरी को सुबह 11 बजे से सत्र की शुरुआत होगी और अब बात करेंगे नई दिल्ली की जहाँ पे नई दिल्ली हाई कोट ने आम आदमी पार्टी के दीपक बाजपई की अरजी खारिच कर दी है उन्होंने अरविंद केजरिवाल के खिलाफ दायर मानहानी का केस खारिच करने की अपील की थी यह केस केजरिवाल पर वित्यमंतिर अरुण जेटली ने दरज करवाया है जेटली ने दिसम्बर में दिल्ली हाई कोट में मुख्यमंतिर अर्विंदे के इजरिवाल और उनकी पार्टी के पांच निताओं पर मानहानी का केस किया था इसमें इस पर जेटली और उनके परिवार के खिलाफ गलत बयानी के आरूप लगाए गए है अगर आपको ट्रेन की घटिया बासी चाय पसंद नहीं है तो आपके लिए अच्छी खबर है तरह तरह की चाय की चुसकी ट्रेन में सफर का बटूट हिस्सा हो जकती है क्योंकि आया सीटी सी ने टी कैफे चैन चायूस के साथ हाथ मिलाया है शुरुवाती तोर पर दौनों के बीच ये तालमेल नई दिल्ली स्टेशन पर देखने को मिलेगा और बाद में इसका विस्तार दिल्ली और मुंबई के सभी स्टेशनों पर होगा आया सीटी सी के एक वरिष्ट अधिकारी ने बताया को जिलों की कमान दी गई है जबकि 11 जिलों में IPS सीधी भरती के दिकारियों को मौका दिया गया है इन तबादलों में MLC चुनावों से जोड़ कर दिखा जा रहा है हाली के दुनों में ये दूसरा बड़ा फेर बदल है अगर पैसा ही कमाना है तो व्यापार कर लो उन्हेंने का कि पार्टी में चाहे कोई मंत्री हो या विधायक या फिर कोई और हो शाह के मन की बात लेकिन स्वामवार को ब्रंदावन में जो कुछ उन्होंने कहा उससे राजनीती पारा और बढ़ गया है शाह ने स्वामवार को प्रदान मंत्री नेरेंद्र मोदी को सच्चा हिंदू राष्टवाती करार कर दिया है एक खबर के मुताबिक शाह ने कहा कि मोदी पहले प्रदान मंत्री है जिन्होंने बनारस के घाट पर आरती की और विकास की उनकी अवधार ना सिर्फ भौती की नहीं बलकि आध्यात्मिक भी है बजट सत्र के पहले विपक्ष के हमले का सामना कर रहे है भाजपा प्रमु कमिश शाह ने कल संसत के भीतर भैतर त मिताओं से मिलेंगे और अगामी दिनों में अन्य दलों के साथ इसी तरह की बैठा करेंगे बजट सत्र 23 फरवरी से शुरू होने जारा है और संसत हमले के दोशी मुहमद अफजल गुरू और जेके एलाइफ के संस्ताफक मुहमद मकबूल भट को फासी की बरसी क्रमशा 9 परवरी और 11 फरवरी को देखते हुए CRPF ने कश्मीर घाटी में हाई अलट जारी कर दिया है और अपनी सभी एकाईयों को पूरी घाटी में तैनात किया है CRPF के परवक्ता ने कहा कि हुर्यत के सभी धड़े और अलावगाती दौरा 9, 10 और 11 फरवरी को हड़ताल और प्र